भारत और चाइना के बीच एक लंबे समय से बॉर्डर पे जो है टेंशन बनी हुई थी, विवाद बना हुआ था। तो फाइनली भारत और चाइना राजी हुए हैं कि ये जो पेंगोंग लेक है ना, ये जो क्षेत्र है, इसके आसपास से क्या करेंगे, दोनों देश जो है अपनी सेनाओं को पीछे लेने को राजी हो गए हैं। डिसएंगेजमेंट, यहाँ डिसएंगेजमेंट का मतलब है सेना को वापस लेना, पीछे लेना। ऑर्डर एट the border, तो यही भारत और चाइना की जो बॉर्डर है उसके लिए एक तरीके से आप कह सकते हो कि नए ऑर्डर दोनों देशों की तरफ से जो है जारी किए गए हैं कि भाई अपनी अपनी सेनाओं को पीछे लिया जाए और ये जो क्षेत्र है, है ना, सीमा क्षेत्र जो है ना भारत और चाइना का, वहाँ पे शांति को बहाल करने की कोशिश की जाए। The disengagement at the L A C is vital. Vital का मतलब होता है महत्वपूर्ण। फॉर the broader, broader का मतलब है विस्तृत, रिलेशनशिप विथ चाइना। तो एडिटोरियल कहता है कि the disengagement at the L A C is vital, कि भाई जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, एल ए सी, भारत और चाइना के बीच की जो सीमा रेखा है ना, इसको बोलते हैं L A C, line of actual control. तो the disengagement at the L A C is vital, कि भाई एल ए सी पे दोनों देशों की सेनाएं जो अड़ी हुई है ना, उनका पीछे आना बहुत ज़रूरी है, है ना। डिसएंगेजमेंट का मतलब है सेना की वापसी बहुत ज़रूरी है for the broader relationship with China, कि अगर मतलब अगर हम चाइना के साथ में विस्तृत रिलेशनशिप रखना चाहते हैं ना, कि भाई और भी ज़्यादा हम व्यापार करना चाहते हैं या किसी भी तरह के हम संबंध अगर चाइना के साथ रखना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि ये जो टेंशन है ये खत्म हो। India and China finally reaching an agreement, कि भारत और चाइना फाइनली जो है एक एग्रीमेंट पे पहुंच रहे हैं ऑन डिसएंगेजमेंट, है ना। तो एग्रीमेंट किस बात को लेके होना जा रहा है कि डिसएंगेजमेंट किया जाए, कि भाई अपनी अपनी सेनाओं को पीछे लिया जाए एट पेंगोंग लेक, कि पेंगोंग लेक के सहारे जो दोनों देशों की सेनाएं अड़ी हुई है ना, इनको वापस लिया जाए। विच हैज़ बीन, अब देखो पेंगोंग लेक के बारे में बताया जा रहा है कि which has been at the heart of the recent L A C tension, कि अभी हाल ही में L A C, L A C पर हमें जो टेंशन देखने को मिले, जो तनाव की स्थिति देखने को मिली है ना, तो ये जो पेंगोंग लेक वाला क्षेत्र है यह उसके मूल में रहा है, यह उसके केंद्र में रहा है। एट द हार्ट ऑफ का मतलब होता है किसी के सेंटर में होना, किसी के केंद्र में होना। तो ये जो एग्रीमेंट पर भारत और चाइना पहुंचने जा रहे हैं, तो, तो ये बात जो है is a promising start. Promising का मतलब है कोई ऐसी बात जिसके माध्यम से भविष्य में आशा बंधे, सफलता की आशा बंधे, तो उसको बोलते हैं प्रॉमिसिंग। प्रॉमिसिंग का मतलब है भविष्य में अच्छे नतीजे दे, अच्छे नतीजे देने वाला।
तो यह जो एग्रीमेंट है is a promising start towards का मतलब है की ओर। तो यह जो एग्रीमेंट है जिसके लिए कि भारत और चाइना तैयार हो रहे हैं पेंगोंग लेक से अपनी सेनाओं को वापस लेने के लिए, तो यह एक भविष्य के लिहाज से एक बहुत ही अच्छी शुरुआत है। किस ओर? टुवार्ड्स रेस्टोर। रेस्टोर का मतलब होता है पुनः बहाल करना, है ना, पुनः नॉर्मल स्थिति में लाना। Peace in the border areas, कि भाई भारत और चाइना का जो बॉर्डर एरिया है उस क्षेत्र में शांति दोबारा से बहाल हो सके, उस क्षेत्र में यह बहुत ही अहम कदम है। Defence minister Rajnath Singh has said कि भाई जो हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं उन्होंने कहा है, क्या कहा है उन्होंने? Both sides will cease their forward deployment. Cease का मतलब है स्टॉप कर देना, रोक देना, कि दोनों पक्ष यानी कि चाइना पक्ष और भारत पक्ष, है ना, यानी कि दोनों की दो, दोनों तरफ both sides will cease their forward deployment. Forward यानी आगे की ओर, डिप्लॉयमेंट का मतलब है तैनात करना, जैसे सेना को तैनात किया जाता है ना। तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने कहा है कि भाई दोनों पक्ष जो हैं, भारत और चाइना दोनों क्या कर देंगे, ये जो लगातार सेना तैनात किए जा रहे हैं ना बॉर्डर पे, है ना, आगे इन्होंने बढ़ाई सेना फिर उन्होंने बढ़ाई, तो इसको रोक देंगे। On the north and south banks का मतलब है किनारे, ऑफ द लेक, कि भाई ये जो पेंगोंग लेक है ना, इस झील के नॉर्थ और साउथ जो किनारे हैं उन दोनों किनारों पर इधर तो भारत अपने सैनिकों की तैनाती करता जा रहा है, उधर चाइना अपने सैनिकों की तैनाती करता जा रहा है। तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने कहा है कि भाई दोनों देश इस तैनाती को जो है रोक देंगे। किस प्रकार से रोकेंगे? इन अ फेज्ड। फेज्ड का मतलब होता है चरण दर चरण, है ना, धीरे धीरे, चरण बाय चरण, स्टेप बाय स्टेप। कोऑर्डिनेटेड मतलब समन्वित रूप से, दोनों भाई जैसे दो पार्टी से वो मिलके काम करती है ना, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे coordinate action, coordinated and verified manner. तो बिल्कुल वेरीफाई, वेरीफाइड मैनर कि भाई जांचपूर्ण तरीके से, समन्वित तरीके से और चरण दर चरण क्या करेंगे दोनों पक्ष, ये जो झील है इसके नॉर्थ और साउथ जो किनारे हैं वहां पर और ज़्यादा सैनिकों की तैनाती को रोक देंगे। चाइना's मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, कि भाई चाइना का जो रक्षा मंत्रालय है अनाउंस्ड, उसने इस बात की घोषणा की, किस बात की? An agreement to start synchronised and organised disengagement. तो चाइना का जो रक्षा मंत्रालय है उसने इस एग्रीमेंट की घोषणा की है। किस एग्रीमेंट की घोषणा की है? टू स्टार्ट सिंक्रोनाइज्ड, सिंक्रोनाइज्ड का मतलब यही होता है समन्वित तरीके से, है ना, एंड ऑर्गेनाइज्ड डिसएंगेजमेंट, कि भाई चाइना के रक्षा मंत्रालय ने भी कहा है कि भाई ठीक है डिसएंगेजमेंट होना चाहिए और बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड तरीके से, बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से और जो है मिलजुल के होना चाहिए।
Both sides have agreed to, दोनों पक्ष जो है इस बात को लेकर राजी हो गए हैं। किस बात को लेकर राजी हो गए हैं? अ टेम्परेरी मॉरेटोरियम। देखो मॉरेटोरियम का मतलब होता है थोड़ी देर के लिए किसी गतिविधि को रोक देना, स्थगित कर देना, है ना। तो both sides have agreed to a temporary moratorium on patrolling in the disputed area. Disputed area का मतलब है विवादित क्षेत्र। In the disputed area north and south of the lake. तो ये जो विवादित क्षेत्र है ना, ये विवादित क्षेत्र, ये जो पेंगोंग लेक है, इस पेंगोंग लेक का नॉर्थ हिस्सा और साउथ हिस्सा, ये विवादित क्षेत्र है। पेट्रोल, पेट्रोल का मतलब होता है गश्त करना। तो इस क्षेत्र में गश्त करने को थोड़ी देर के लिए रोक दिया गया है। दोनों पक्ष इस बात पे राजी हो गए, भारत और चाइना दोनों पक्ष इस बात पे राजी हो गए हैं कि भाई ये जो पेंगोंग लेक है इसका उत्तरी किनारा और दक्षिणी किनारा जो है वहाँ पर जो पेट्रोलिंग चलती है ना दोनों सैनिकों की, दोनों पक्षों की तरफ से, उस पेट्रोलिंग को थोड़ी देर के लिए रोकने पे दोनों पक्ष राजी हो गए हैं। द विड्रॉल, विड्रॉल का मतलब है वापसी, ऑफ आर्मर्ड एलिमेंट, है ना। आर्मर्ड का मतलब है एक तरीके से, ये आर्मर्ड एलिमेंट्स का मतलब है ऐसे तत्व जो कि, आर्मर का मतलब क्या होता है कि भाई ये जो सैनिक से जुड़े हुए, जो सैनिक या सैनिकों से सुसज्जित जो सामान होते हैं ना उनको, जैसे कि टैंक है, है ना, क्या कहेंगे इसे, आर्मर ही तो कहेंगे इसे, है ना, कि भाई आर्मी से जुड़े हुए जो सामान है ना उनको आप कह सकते हो आर्मर, है ना। तो the withdrawal of armoured elements है ना, कि भाई कुछ ऐसे तत्व जो कि आप कह सकते हो हथियारों से सुसज्जित हैं, जैसे कि टैंक्स है, that have been in dangerously close proximity. Proximity का मतलब होता है निकटता, है ना। तो ये कुछ ऐसे हथ-, मतलब कुछ ऐसी बातें हैं, हथियारों से लैस होना, ये कुछ ऐसी बातें हैं that have been in dangerously close proximity, कि भाई ये इस क्षेत्र में, जैसे कि टैंक की हम बात करें थे ना, मतलब हथियारों की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही निकटता में रहे हैं उस क्षेत्र में। बीगन ऑन वेनसडे, तो इनको वापस लेने की शुरुआत भी बुधवार को कर दी गई है ना। बीगन का मतलब उसकी शुरुआत भी कि भाई जो भी हथियारों से सुसज्जित सामान है ना, जैसे कि टैंक्स हो गए, इनको वापस लेने की शुरुआत भी वेनसडे से कर दी गई। ऑल फ्रंट लाइन पर्सनल, देखो पर्सनल का मतलब होता है कर्मचारी, यहाँ पे पर्सनल का मतलब ये जो सैनिक है ना उनके लिए कहा गया है। फ्रंट लाइन का मतलब होता है आगे के मोर्चे, आग-, अग्रिम पंक्ति में जो है, है ना, बिल्कुल अग्रिम पंक्ति में जो लोग होते हैं ना उनको बोलते हैं कि भाई ये है front line worker. All front line personnel will subsequently, subsequently का मतलब होता है के बाद में, फॉलोइंग है ना, इस चीज़ का अनुसरण करते हुए। तो भाई जो भी मतलब अग्रिम पंक्ति के हमारे जो भी सैनिक रहे हैं, विल सब्सिक्वेंटली भी विड्रॉन है ना, उनको भी धीरे-धीरे वापस लिया जाएगा, उनको बाद में वापस लिया जाएगा। Over the next two to three weeks है ना, आगे आने वाले दो से तीन सप्ताहों के बीच में अन्य जो अग्रिम पंक्ति के हमारे सैनिक हैं उनको भी फिर वापस लिया जाएगा। नॉर्थ ऑफ द लेक, कि भाई ये जो पेंगोंग लेक है इसके उत्तरी सिरे की अगर हम बात करें, China's troops will return to their base at Sirijap east of finger eight तो देखो क्या है कि ये जो ये जो झील है, ये जो लेक है, इसका जो उत्तरी सिरा है, तो वहाँ पे क्या देखने को मिलेगा हमें, चाइना की जो ट्रूप्स है, है ना, ट्रूप्स का मतलब है सैन्य दल, कि भाई चाइना की जो सैन्य टुकड़ी है will return to their base at at Sirijap. तो चाइना की जो सैन्य टुकड़ी है ना, वह अपने मतलब उस उनका जो सेंटर है, उनका जो बेस है, है ना, उनका जो केंद्र है सिरीजेप, वहाँ पे लौट जाएंगे ना। ये भी स्थान का नाम है ईस्ट ऑफ फिंगर एट। वाइल जबकि इंडियाज ट्रूप, जबकि भारत की जो सेना है, भारत की जो सैन्य टुकड़ी है, will similarly return to their permanent base, उसी प्रकार से भारत की जो सैन्य टुकड़ी है वह भी अपने परमानेंट कैंप पे, अपने परमानेंट बेस पे कहाँ लौट जाएगी। कहाँ है भारत का permanent base? At Dhan Singh Thapa post at finger three, कि भाई ये जो फिंगर थ्री नामक स्थान है यहाँ पे धान सिंह थापा पोस्ट है, तो यहाँ भारत की सेना वापस लौट आएगी। India previously patrolled on foot up on foot up to finger eight, कि भाई भारत ने पहले जो है पेट्रोलिंग की थी, है ना, इंडिया प्रीवियसली पेट्रोल है ना, गश्त करना, कहाँ तक, फिंगर एट क्षेत्र तक भारत ने पहले गश्त की थी, है ना। There is no motorable road access, access का मतलब है पहुंच, from India side to areas east of finger four, कि भाई फिंगर फोर से अगर हम पूर्व की ओर बढ़ते हैं ना, तो फिंगर फोर क्षेत्र से पूर्व की ओर अगर हम बढ़ते हैं तो वहां तक जाने के लिए है ना किसी प्रकार की रोड की सुविधा भारत के पास नहीं है। There is no motorable road, कि भाई कोई मोटर गाड़ी जा सके इस तरह की रोड भारत के पास नहीं है, इंडिया की तरफ से नहीं है ना फिंगर फोर तक जाने के लिए। वाइल जबकि चाइना हैज डोमिनेटेड, डोमिनेटेड का मतलब है अपना प्रभाव जमा लेना, अपना प्रभुत्व स्थापित कर लेना, अप टू फिंगर फोर। जबकि चाइना ने क्या किया है, हैविंग ऑलरेडी बिल्ट, हैविंग के साथ में जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है ना, इसका मतलब होता है ऐसा कर लेने के बाद, कि भाई भारत की तरफ से फिंगर फोर तक जाने के लिए किसी प्रकार का कोई रोड नहीं है, लेकिन चाइना ने इस क्षेत्र को डोमिनेट कर लिया है। चाइना ने क्या किया है, फिंगर फोर तक चाइना ने जो है रोड का निर्माण कर लिया है ना, चाइना की तरफ से फिंगर फोर तक रोड है, रोड देर है ना, वहां पे रोड है। एंड चाइना एंजॉइंग है ना, और चाइना जो है इस बात का लाभ उठा रहा है सुपीरियर लॉजिस्टिक्स। लॉजिस्टिक्स का मतलब है यहाँ पे सैन्य संचालन, है ना, भाई कोई भी कॉम्प्लिकेटेड गतिविधि होती है ना, उसका उसको संचालन जो किया जाता है उसको बोलते हैं लॉजिस्टिक्स। यहाँ पे लॉजिस्टिक्स का मतलब है सैन्य संचालन, कि भाई चाइना ने क्या किया है, फिंगर फोर तक जो है रोड का निर्माण कर लिया है, और ये जो रोड का निर्माण हो गया है तो चाइना को सैन्य संचालन करने में जो है काफ़ी सुगमता महसूस हो रही है। Starting last summer Chinese troops, अब ये देखो पूरा जो विवाद शुरुआत हुई कब हुई इसकी, पिछली गर्मियों के दौरान, है ना। Starting last summer Chinese troops had prevented India from reaching finger eight, कि भाई पिछले साल की गर्मियों के दौरान से हमने क्या देखा कि चाइना की जो सैन्य टुकड़ी है इसने भारत की सेना को रोका था, प्रिवेंट का मतलब है रोकना, फ्रॉम रीचिंग फिंगर एट, भारत की सेना को फिंगर एट स्थान तक पहुंचने से चाइना के द्वारा रोका गया था।
लीडिंग टू, लीड टू का मतलब होता है कारण होना, कारण बनना किसी चीज का। तो चाइना ने क्या किया, भारत की सेना को फिंगर 8 स्थान तक आने से रोका, है ना। इसके चलते कारण बना, ये, ये घटना, ये जो बात थी ये कारण बनी किस चीज की, लीडिंग टू द क्राइसिस, संकट का कारण बनी, है ना। नाउ अब the entire contested area from 4 to 8, कि भाई ये जो पूरा की पूरा जो विवादित क्षेत्र है, एंटायर मतलब पूरा, कॉन्टेस्टेड एरिया का मतलब है ये जो पूरा की पूरा विवादित क्षेत्र है, फ्रॉम फिंगर 4 टू 8 है ना, कि भाई ये 4 से लेके 8 तक ये पूरा की पूरा जो विवादित क्षेत्र है, will be, will become a buffer zone. देखो किसी भी क्षेत्र को जब हम बफर जोन घोषित कर देते हैं ना, तो उस बफर जोन का मतलब है कि भाई दोनों पक्षों की सेनाएँ उस क्षेत्र में एंटर नहीं करेंगे, है ना, एक तरीके से उसको सील कर दिया जाएगा। तो ये फिंगर 4 से लेके फिंगर 8 तक का जो एरिया है यह बफर जोन बना दिया जाएगा। And all temporary infrastructure, and all temporary infrastructure built, और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण वहाँ पे किया गया है, जैसे कि रोड वगैरह, रोड वगैरह या बिजली का काम, जो कुछ भी हुआ है ना वहाँ पे बिल्ट, जो कि निर्मित किया गया after April 2020 will be withdrawn, कि अप्रैल 2020 के बाद में इस क्षेत्र में जो कुछ भी निर्माण कार्य शुरुआत किया गया है उसको वापस लिया जाएगा, विल बी विड्रॉन। सिमिलरली, ठीक इसी प्रकार both sides will return to their bases south of the lake. इसी प्रकार से क्या होगा कि भाई दोनों पक्ष चाइना और चाइना और भारत जो है वापस लौटेंगे, कहाँ पे, अपने बेस पे लौट जाएँगे, अपने कैंप पे लौट जाएँगे साउथ ऑफ द लेक, कि भाई ये जो लेक है इसके दक्षिणी किनारे पे जो उनके बेस हैं, उनके जो आधार हैं, उनका जो सेंटर है, वहाँ पे दोनों पक्ष लौट जाएँगे। वेयर इंडिया विल वेकेट, अब इस जगह पे क्या होगा, साउथ ऑफ द लेक जो है वहाँ पे where India will vacate, vacate का मतलब है खाली करना, the heights it occupied in an effective counter move. Counter move का मतलब होता है कि भाई आपके ऊपर किसी ने हमला किया तो आप जो जवाबी हमला करते हो ना उसको बोलते हैं काउंटर मूव। तो चाइना ने ये जो अटैक किया था तो इसका जवाब देते हुए भारत ने भी क्या किया था कि भारत ने in late August in Kailash range, कि भाई ये कहाँ पे हुआ था कि भारत ने भी क्या किया था, इस क्षेत्र पे अपना कब्जा कर लिया था, है ना, और उस क्षेत्र को अब भारत खाली करेगा। Where India will vacate the heights it occupied in an effective counter move, कि साउथ ऑफ द लेक जो है वहाँ पे भारत ने क्या किया था, उस क्षेत्र में भारत ने ऑक्यूपाई मतलब घेर लेना, भारत ने उस क्षेत्र में अपना कब्जा कर लिया था, तो भारत उस क्षेत्र को खाली कर देगा। और ये घटना कब हुई थी, लेट अगस्त, है ना, अगस्त के लास्ट में, in the Kailash range, Kailash range में, है ना, कैलाश रेंज में अगस्त के लास्ट में ये घटना हुई थी कि भारत ने जवाबी कार्रवाई करते हुए भारत ने इस क्षेत्र पर अपना कब्जा कर लिया था, तो भारत उस क्षेत्र को भी जो है खाली कर देगा। Which give India much needed leverage. अब ये देखो भारत ने क्या है, ये जो कब्जा कर लिया था ना इस क्षेत्र में कैलाश रेंज में, और भारत ने ये जो स्थान को घेर लिया था, तो विच गेव इंडिया, इसके माध्यम से भारत को मिला, क्या मिला, मच नीडेड, जिसकी की बहुत ज़्यादा जरूरत थी। लेवरेज का मतलब है एक्स्ट्रा सपोर्ट, कि इसके माध्यम से क्या हुआ कि भारत को एक्स्ट्रा सपोर्ट मिला टू नेगोशिएट। नेगोशिएट का मतलब होता है बातचीत के माध्यम से किसी समस्या का समाधान निकालना। To negotiate as well as demonstrated its resolve, तो देखो भारत ने भी जब इस क्षेत्र में कब्जा कर लिया तो भारत को भी जब नेगोशिएशन की बात आई ना चाइना के साथ, तो भारत को भी एक एक्स्ट्रा सपोर्ट मिल गया। साथ ही साथ भारत ने इस क्षेत्र पे कब्जा करके इस चीज़ का प्रदर्शन किया। किस चीज़ का प्रदर्शन किया? It's resolve. Resolve का मतलब है दृढ़ निश्चय, दृढ़ संकल्प, टू मैच चाइना एक्शन, कि भाई ठीक है अगर चाइना एक्शन लेता है तो भारत भी एक्शन लेने में कम नहीं है। इस बात का प्रदर्शन भी भारत ने इस क्षेत्र में कब्जा करके दिखाया। The stand offs on the north and south banks. Stand off का मतलब है डेडलॉक की स्थिति, गतिरोध की स्थिति, कि भाई ये जो एक तरीके से झील है इसके उत्तरी और दक्षिणी किनारे हैं, वहाँ पे जो गतिरोध की स्थिति बनी हुई है, है ना, इन्वॉल्विंग, है ना, इन बातों को ट्रूप्स एंड आर्टिलरी। अब देखो ये जो गतिरोध की स्थिति बनी हुई है वहाँ पे सेनाएँ भी अड़ी हुई हैं, है ना, उनके तोप भी रखे हुए हैं। आर्टिलरी का मतलब होता है तोप, है ना, दोनों पक्षों की तरफ से उनके मतलब हथियार भी तैनात हैं। तो remained the hardest nut to crack. देखो हार्ड नट टू क्रैक का मतलब होता है कोई ऐसी समस्या जिसे सॉल्व करना बहुत ही कठिन हो। तो ये जो झील है इसके उत्तरी और दक्षिणी किनारे हैं, उन किनारों पर जो गतिरोध की स्थिति बनी हुई है ना, वहाँ पे अभी भी ट्रूप्स तैनात हैं, आर्टिलरी वहाँ पे तैनात है, तो यह अभी भी कठिन समस्या बनी हुई है ना। Remained the hardest nut to crack over nine long rounds of talk between military commanders, कि भाई दोनों सेनाओं के जो कमांडर्स हैं, है ना, इनकी नौ राउंड्स हो चुके हैं, मतलब है ना नौ बार ये बैठ चुके हैं, लंबी लंबी इनकी बातें हो चुकी हैं, और इसके बावजूद भी इस समस्या का समाधान नहीं निकल पाया है। विथ दिस एग्रीमेंट, लेकिन इस एग्रीमेंट के साथ the only pending problem, pending का मतलब है जो लंबित है, है ना, अभी जिसका निपटारा नहीं हुआ है, the only pending problems now are smaller. तो एडिटोरियल कहता है कि भाई इस एग्रीमेंट के साथ अब जो बची खुची समस्याएँ हैं वे बहुत ही छोटी हैं। Less concerning stand offs involving, less concern, concerning का मतलब है कि अब जो गतिरोध की स्थिति बनी हुई है ना वो ज़्यादा चिंता करने वाली नहीं है, है ना, कि भाई अब बहुत ही छोटे-छोटे मुद्दे हैं अब, तो लेस कंसर्निंग का मतलब है जिसकी कि आप ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। स्टैंड ऑफ्स इन्वॉल्विंग, जिनमें क्या-क्या शामिल है, fewer troops in patrolling points 15 and 17 है। फ्यूअर ट्रूप्स का मतलब है बहुत ही न के बराबर सैन्य टुकड़ी है, है ना, जो कि पेट्रोलिंग पॉइंट्स 15 और 17 ए पे तैनात हैं। In the Gogra hot springs area, इस क्षेत्र में पॉइंट पंद्रह और ये जो 17 ए पॉइंट्स हैं यहाँ पर कुछ मात्रा में अभी भी सैनिक बचे हुए हैं, लेकिन वो ज़्यादा चिंता का विषय नहीं है। Which will be taken up 48 hours after disengagement at Pangong Lake. अब ये जो क्षेत्र है ना पॉइंट फिफ्टीन है या पॉइंट सेवनटीन है, इस क्षेत्र में भी 48 घंटों के भीतर जो है डिसएंगेजमेंट किया जाएगा, सेनाओं को वापस लिया जाएगा। एक बार पेंगोंग लेक से सेनाएं पीछे हट जाती हैं, है ना, at Pangong Lake is completed, कि भाई पेंगोंग लेक पे जब मामला कंप्लीट हो जाता है तब फिर ये जो बाकी बचा खुचा क्षेत्र है ना वहाँ पर भी over the next few, over the next few, view, few, over the next few weeks, तो वहाँ पे भी क्या किया जाएगा, आगे आने वाले जो कुछ सप्ताह हैं उन सप्ताहों के दौरान बची खुची जो सेना है उसको भी हटा लिया जाएगा।
इन द डेपसांग प्लेन्स, कि भाई ये जो डेपसांग मैदानी क्षेत्र है, है ना, there is no stand off situation, वहाँ पर किसी तरह की गतिरोध की कोई भी सिचुएशन नहीं है। और हैवी डिप्लॉयमेंट का मतलब है भारी मात्रा में सेना की तैनाती, और हैवी डिप्लॉयमेंट ऑफ ट्रूप्स है ना, हैवी डिप्लॉयमेंट ऑफ ट्रूप्स का मतलब हुआ भारी मात्रा में सेना की तैनाती। तो ये जो डेपसांग मैदानी क्षेत्र है वहाँ पे न तो गतिरोध की स्थिति है और न ही वहाँ पर ज़्यादा सैनिक तैनात हैं। But a long running dispute, लेकिन एक लंबे समय से चलने वाला ये जो एक तरीके से विवाद है over the L S C, L S C को लेकर लंबे समय से चलने वाला जो विवाद है भारत और चाइना के बीच, and blocking of patrols that predates the current crisis, है ना। और ये जो दोनों देशों ने क्या किया था, एक दूसरे जो पेट्रोल करते हैं ना, जो गश्त करते हैं, उनको ब्लॉक कर दिया था। भारत ने चाइना को ब्लॉक कर दिया, चाइना ने भारत को ब्लॉक कर दिया। दैट प्रीडेट, प्रीडेट का मतलब है किसी घटना के पहले घटना घटती है ना, कोई किसी तारीख के पहले कोई घटना घटती है तो उसको बोलते हैं प्रीडेट। तो ये जो पेट्रोलिंग को ब्लॉक कर दिया था चाइना ने भारत को और भारत ने चाइना को, तो उसके चलते ये करंट समस्या पैदा हुई थी, द करंट क्राइसिस ना, predates the current crisis and as yet remains unresolved. और ये जो अभी भी क्षेत्र है ना कि भाई एक दूसरे को जो पेट्रोलिंग ब्लॉक की गई थी, इसको अभी भी सॉल्व नहीं किया गया है। The success of the new disengagement plan will finally depend on, कि भाई ठीक है नई डिसएंगेजमेंट प्लान की घोषणा की है भारत और चाइना दोनों ने, दोनों ने कहा है कि हम अपने सैनिकों को वापस लेंगे, लेकिन इस नए प्लान की सफलता इस बात पर डिपेंड करती है ना, विल फाइनली डिपेंड ऑन, है ना, कि इस प्लान की सफलता फाइनली इस बात पर निर्भर करेगी वेदर कि क्या इट इज इम्प्लीमेंटेड, कि क्या ये प्लान जो है लागू किया जाता है ऑन द ग्राउंड, कि क्या इस प्लान को बिल्कुल जमीन स्तर पे लागू किया जाता है on the ground in letter and in spirit. देखो in letter and in spirit, देखो एक तो होता है कोई भी प्लान जो है वो कागजों में ही खाना पूर्ति हो गई ना, आपने लेटर में तो कह दिया कि भाई आपने कहा कि दोनों देश सेनाओं को वापस ले लेंगे, है ना, तो ऑफिशियली तो आपने कह दिया, लेकिन क्या आप वास्तव में उसको अंजाम देना चाहते हो? स्पिरिट का मतलब है बिल्कुल मूल रूप में, है ना, उसकी आत्मा के साथ क्या आप उसे अंजाम देना चाहते हो? तो कोई भी एक्शन जब in letter and in spirit लागू किया जाता है तो उसका मतलब है जो कहा गया है उस कहा, उस कहे गए को पूरी तरीके से अमल में लाना, तब जाके हम बोलते हैं कि हाँ भाई ये कानून जो है लेटर में भी पारित हुआ है और स्पिरिट में भी पारित हुआ है ना, ऐसा नहीं कि बस बोल दिया खाली। तो यही एडिटोरियल कहता है कि भाई जो डिसएंगेजमेंट प्लान है दोनों देशों का बहुत ही अच्छा है, लेकिन इस प्लान की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि इस प्लान को जमीन स्तर पर, है ना, इस प्लान को मतलब पूर्णतया लागू किया जाता है या नहीं किया जाता, या फिर ऐसा तो नहीं ये कागजी कार्यवाही होकर रह जाएगा, है ना, कागजों में ही हो जाएगा काम। तो यही एडिटोरियल कहता है। आगे देखते हैं कि the events of last year, the events of last year have left enormous distrust. Enormous का मतलब है काफ़ी मात्रा में, है ना, बहुत ज़्यादा। डिस्ट्रस्ट का मतलब है अविश्वास, कि पिछले साल जो घटनाएं हुई उन्होंने बहुत ज़्यादा मात्रा में दोनों देशों के बीच में अविश्वास को बढ़ाया है, है ना।
Which remains a hurdle, और ये जो अविश्वास बढ़ा है ना भारत और चाइना के बीच में, यह एक बाधा बना हुआ है। And China's actions on the ground have not always matched its commitment, और चाइना जो जमीनी स्तर पे काम करता है ना, हैव नॉट ऑलवेज मैच्ड है ना, वो मैच नहीं करते, वे मेल नहीं खाते उसके कमिटमेंट से। कमिटमेंट का मतलब होता है प्रतिबद्धता। कुल मिला के चाइना प्रतिबद्धता तो दिखाता है कि हम ये करने को तैयार हैं, है ना, लेकिन वास्तव में कुछ और करता हुआ नजर आता है चाइना। यही एडिटोरियल कहता है कि भाई चाइना के कहने में और चाइना के एक्शन लेने में हम अंतर देखते हैं। ये यही एडिटोरियल कहता है कि भाई पिछले साल जब विश्वास की घटनाएँ हुई हैं, है ना, तो उसको देखते हुए यह एक बाधा बनी हुई है, है ना, कि भाई चाइना के एक्शन अगर हम देखें तो ज़मीनी स्तर पे जो चाइना कहता है ना वह हमेशा करता हुआ नजर नहीं आता। यही लिखा है कि on the ground China has not always matched its commitment, है ना, कि भाई चाइना जो प्रतिबद्धता दर्शाता है उस प्रतिबद्धता को पूरा करने के लिए उतना प्रतिबद्ध नजर नहीं आता। Both sides should keep in mind, दोनों पक्षों को इस बात को ध्यान में रखना चाहिए, व्हाट इज एट स्टेक, कि भाई दाव पे क्या लगा हुआ है। भाई यहाँ पे कहने का मतलब है कि दोनों पक्षों को ये पता होना चाहिए कि भारत और चाइना, है ना, भारत और चाइना के बीच में बहुत ज़्यादा व्यापार भी होता है, दोनों देश जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के बहुत बड़े देश हैं, तो इन सबको ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि भाई ये जो तनाव की स्थिति है ना, इसके चलते इनका व्यापार दाव पे लगा हुआ है ना, और भी कई बातें हैं जो दाव पे लगी हुई है, तो इस बात को इन पे ध्यान में रखना चाहिए ना। What is at stake for the broader relationship, broader relationship का मतलब है यहाँ पे विस्तृत संबंध, है ना, एक लंबा संबंध, कि भाई भारत और चाइना के बीच में अगर ब्रॉडर रिलेशनशिप की बात करें तो क्या दाव पे लगा हुआ है, इस बात का ध्यान दोनों देशों को रखना चाहिए ना। Between the two most populous countries, है ना, दोनों सर्वाधिक जनसंख्या वाले देशों के बीच में क्या दाव पे लगा हुआ है, इस बात को ध्यान में रखते हुए ही उन्हें जो है कोई भी कदम बढ़ाना चाहिए। Which ultimately hinges on peace on the border. अब भारत और चाइना के बीच अगर ब्रॉडर रिलेशनशिप की अगर हम बात करें तो भारत और चाइना के बीच अगर हम ब्रॉडर रिलेशनशिप की बात करें तो ये डिपेंड करता है, हिंज ऑन का मतलब होता है डिपेंड ऑन, तो यह ब्रॉडर रिलेशनशिप जो है फाइनली डिपेंड करता है किस बात पे, पीस ऑन द border, कि भाई अगर भारत और चाइना के बीच जो बॉर्डर है उस पे अगर शांति है तब जाके ही भारत और चाइना के जो संबंध है ना वह ब्रॉडर वे में अगर हम बात करें तो अगर मतलब भारत और चाइना व्यापारिक दृष्टि से आगे बढ़ना चाहते हैं, सैन्य दृष्टि से आगे बढ़ना चाहते हैं ना, या फिर किसी भी तरह से वे आगे बढ़ना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बॉर्डर पे शांति रहे।